दोस्तों, Street food खाना किसको पसंद नहीं है? अगर आप वही Street food घर पर बनाते हो तो और ही मज़ा आता है। तो दोस्तों, आज हम बनाएंगे street food special masala pav. बहुत ही इजी रेसिपी है और आपको इसको बनाने में भी बहुत मज़ा आएगा। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं हमारी ये masala pav की रेसिपी। सबसे पहले मैंने गैस पर कढ़ाई गरम करने को रखी है और उसमें मैंने थोड़ा सा अभी तेल ऐड कर दिया है। दोस्तों नेक्स्ट हमें इसके अंदर ऐड करना है बटर। नॉर्मली जो आपको बटर सुपरमार्केट या जनरल स्टोर पे मिलता है वही बटर आप इसके अंदर यूज़ कर सकते हो। थोड़ी ही आपको क्वांटिटी में बटर इसके अंदर ऐड करना है। सो ऑलमोस्ट आप कह सकते हो कि वन एंड हाफ टेबल स्पून आपको इसके अंदर बटर ऐड करना है। दोस्तों देन हमें इसको थोड़ी देर के लिए गर्म करना है एंड देन हमें इसके अंदर ऐड करना है कटा हुआ कैप्सिकम। देन हमें इसको अच्छे तरीके से सॉटे करना है। दोस्तों सॉटे करने के बाद हमें इंश्योर करना पड़ेगा कि इसको थोड़ा सा प्रॉपर तरीके से कुक करें, बिकॉज जब आप फ्राइड राइस वगैरह बनाते हो तो आपको इसको थोड़ा सा कच्चा रखना पड़ता है। बट दोस्तों सिंस हम बना रहे हैं masala pav तो हमें इसको अच्छे तरीके से कुक करना है। जब ये थोड़ा सा फ्राई हो जाए प्रॉपरली तो दोस्तों हमें नेक्स्ट इसके अंदर ऐड करना है कटा हुआ टोमेटो। सो ऑलमोस्ट मैंने इसके अंदर चार कटे हुए टोमेटोज मैं अभी ऐड कर रहा हूँ। दोस्तों अभी हमें इसको अच्छे तरीके से फिर से सॉटे करना पड़ेगा। So tomato as well as capsicum अच्छे तरीके से फ्राई होके प्रॉपर तरीके से कुक होना चाहिए। सो, अभी मैं क्या करता हूँ कि इसको जल्दी से सॉटे करता हूँ एंड प्रॉपरली इसको फ्राई और कुक करता हूँ। जब कैप्सिकम और टोमेटो अच्छे तरीके से फ्राई और कुक हो जाएगा तो इसका कलर भी चेंज हो जाएगा। अभी आप देख सकते हो इन दोनों का कलर भी चेंज हो गया है। नेक्स्ट दोस्तों हमें इसके अंदर ऐड करना है थोड़ा सा red chilli powder. So almost आपको हाफ टेबल स्पून इसके अंदर रेड चिली पाउडर ऐड करना है। ये सब ऐड करने के बाद इसको अच्छे तरीके से सॉटे कीजिए एंड देन इसके अंदर हाफ टेबल स्पून नमक ऐड कीजिए। नमक ऐड करने के बाद हमें इसको अगेन अच्छे तरीके से सॉटे करके लेना है। दोस्तों देन हमें इसके अंदर ऐड करना है कोरिएंडर पाउडर। कोरिएंडर पाउडर भी आपको हाफ टेबल स्पून इसके अंदर डालना है एंड देन अगेन इसको सॉटे करना है। ये सब डालने के बाद हमें इसके अंदर ऐड करना है pav bhaji मसाला। इसको अच्छा फ्लेवर आता है pav bhaji मसाला से। सो ऑलमोस्ट आपको हाफ टेबल स्पून pav bhaji का मसाला ऐड करना है। जब ये प्रॉपर तरीके से कुक हो जाए तो आप इसको साइड में रखिए और एक तवा गैस पर रखिए और उस पर थोड़ा सा तेल ऐड कीजिए। दोस्तों इवन आप बटर भी यूज़ कर सकते हो। देन दोस्तों हमें इसके ऊपर ऐड करना है थोड़ा सा बटर। बटर के ऊपर हमें ऐड करना है pav bhaji मसाला और इसको हमें स्पैटुला की मदद से अच्छे तरीके से मिक्स करके लेना है। अभी हम ये जो अब मिक्सचर बना रहे हैं वो बेसिकली पाव के लिए। सो बेसिकली देन हमें पाव को अंदर की साइड से इसको रब करना है और इवन आउटर वाला जो पोर्शन है वो भी रब करना है। जो टोमेटो और कैप्सिकम की फिलिंग हमने बनाई थी वो हमें नेक्स्ट पाव के अंदर ऐड करनी है। एंड देयर यू गो दोस्तों, हमारा masala pav अभी बनकर रेडी हो गया।